गुड आफ्टरनून के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा ऑनलाइन का डिकोरम होता है, एक दो मिनट का समय लेंगे, फिर उसके बाद अपनी क्लास को कंटिन्यू करेंगे। हमारी आवाज़ और विजुअलिटी स्पष्ट है, एक बार थोड़ा सा चेक कर लूँ, फिर उसके बाद हम लोग टॉपिक को डिस्कस करेंगे। एक बेहतरीन टॉपिक, जिन स्टूडेंट का पेपर है Agni Veer Army का, Agni Veer GD का, वो सभी स्टूडेंट इस क्लास को ज्वाइन करें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अगर उनका कोई साथी है, कोई उनका सहयोगी है, तो आप उसको भी उस YCT के बारे में बताइए। अब दोस्तों समय है नहीं, 10-15 दिनों का समय बचा है। इस 10 से 15 दिनों में आपको अपने सिलेबस को पढ़ने से बेहतर ये माना जाता है कि आप एक दो घंटे का समय मिला निकाल करके किसी भी तरीके से अगर आप प्रैक्टिस सेट कर लेंगे तो आपके सिलेक्शन के चांसेस और ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। पहला पॉइंट। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप लोग इस क्लास को शेयर करिएगा। इस क्लास का उचित औचित्य ही यही है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सिलेक्शन के लिए आप लोगों को दिलवाया जाए, इसलिए हम लोग इस क्लास को कंटिन्यू करेंगे। क्योंकि होता क्या है कि लास्ट के समय में मैं बार-बार बताता हूँ, प्रश्न सभी तरफ से पूछे जाते हैं और प्रश्न जब सभी दिशाओं से अगर आपके प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इधर से भी गोलियां चल रही हैं, इधर से भी गोलियां चल रही हैं, चारों तरफ से गोली चल रही है, तो आपको रोकने का तरीका आपको समझना पड़ेगा। और चारों तरफ से गोली का बौछार का मतलब ये हुआ कि प्रश्न आपसे सभी तरफ, हिस्ट्री से भी आएगा, ज्योग्राफी से भी आएगा, polity, economics, static, GK, current, सभी पार्ट से प्रश्न अब आएंगे। तो क्या आपके दिमाग उस लेवल पर काम कर पा रहा है नहीं आ रहा है? साइंस में बायोलॉजी भी है, केमिस्ट्री भी है, फिजिक्स भी है, तो सभी प्रश्नों को आपको सॉल्व करना पड़ता है। तो ऐसे कंडीशन में आपके लिए जो रामबाण होता है वो रामबाण आपके लिए ये प्रैक्टिस सेट ही होता है, क्योंकि एक माइंड को प्रिपेयर करने का काम करता है। एग्जाम के समय किस तरीके से माइंड एक तरीके से प्रिपेयर किया जाए, इस बात को आपको याद रखना है। तो यहाँ तक मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ। चलिएगा आज के पहले प्रश्न की तरफ मैं लेकर चलता हूँ और आज का पहला प्रश्न मैं लेकर चलता हूँ। देखता हूँ स्क्रीन पे कौन सा पहला प्रश्न है आपका। तो पहला प्रश्न आपका कह रहा है, बहुत बेहतरीन प्रश्न है, Arjun award is given to, अर्थात अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, इसका राइट आंसर करिएगा। अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, कहाँ पर अर्जुन अवार्ड किसको दिया जाता है, इस बात को आप ध्यान दीजिएगा। प्रश्न आपसे कह रहा है कि अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, एक सेकेंड, अर्जुन पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो ये कह रहा है कि उत्कृष्टता खिलाड़ियों के लिए दिया जाता है, उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए दिया जाता है, या कवियों के लिए दिया जाता है, या वैज्ञानिकों के लिए दिया जाता है, या अभिनेताओं के लिए। मैंने अभिनेता वाला आपको कराया था। अभिनेता को जो सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार दिया जाता है उसको दादा साहब फाल्के पुरस्कार कहा जाता है। इस बात को मैंने कराया था। ये देखिए प्रैक्टिस सेट से ही प्रश्न आ गया, दादा साहेब या दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। आपसे यहाँ पर क्या पूछ रहा है, हमें टू दी पॉइंट पढ़ना है, क्योंकि आपका एग्जाम है तो हमारा टारगेट रहेगा कि आपको जो है चालीस तीस पैंतीस चालीस आपको जीएस के प्रश्न डेली आपको कराते रहें। एग्जाम है तो इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है। विज्ञान और तकनीकी के लिए भी मैंने पढ़ाया था। विज्ञान और तकनीकी के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है, ये भी मैंने कराया हुआ था प्रैक्टिस में, और याद होगा आप लोगों को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार ये दिया जाता है विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में। ये दूसरा प्रश्न बनता है, विज्ञान एवं तकनीकी में किस क्षेत्रों में किसके लिए दिया जाता है, ये प्रश्न मैंने आपको बताया, ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है। इसके बाद से उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए जो पुरस्कार दिया जाता है वो अर्जुन पुरस्कार होता है दोस्तों। तो उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए जो पुरस्कार दिया जाता है उसको बोलते हैं अर्जुन पुरस्कार कहा जाता है। और इस अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था। ये प्रश्न भी आप याद रखिएगा। तो अर्जुन पुरस्कार का पहला जो जो शुरुआत किया गया था उन्नीस सौ इकसठ में, पहली बार जो ये दिया गया था उस व्यक्ति को दिया गया था सलीम दुरानी को दिया गया था। ये भी बात आप याद रखिएगा, पहली बार अर्जुन पुरस्कार किसको दिया गया था, वो था सलीम दुरानी। तो आप याद रखिएगा सलीम दुरानी आपका जो राइट आंसर होगा, अर्थात जो प्रश्न का जो सही आंसर आपका मिलेगा, अर्जुन पुरस्कार किसे दिया जाता है। अब आप लोगों को यहाँ पर आंसर आप लोगों का मिल गया होगा कि जो राइट आंसर जो है आपका, हम्म, Agni Veer सही लिख लो सर। क्या हुआ Agni Veer, थंबनेल कुछ गड़बड़ क्या है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिएगा, यहाँ तक मैंने क्या कर दिया आपको बता दिया। अगला प्रश्न चलता हूँ। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है। प्रश्न क्या कह रहा है, कश्मीर घाटी का मुख्य शहर क्या है? The main city of the Kashmir valley, Kashmir valley का मुख्य शहर क्या है, ये प्रश्न आपसे पूछा गया है।
प्रश्न क्या कह रहा है, कश्मीर घाटी का जो मुख्य शहर है वो कौन सा है? पठानकोट है, श्रीनगर है, कुपवाड़ा है या निम्नलिखित में से कोई नहीं। तो जो कश्मीर घाटी का जो मुख्य शहर है वो श्रीनगर है। श्रीनगर पहला प्रश्न। ये श्रीनगर जो है ये झेलम नदी के पास है। तो यहाँ से जो नदी निकलती है श्रीनगर के पास से, अर्थात वो नदी कौन सी है, तो वो झेलम नदी है। इस बात को आप याद रखिएगा, वो झेलम नदी है। इस बात को भी आपको क्या करना है, याद रखना है। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, अगला आपसे प्रश्न कह रहा है कि यह अगर ये पूछे कि श्रीनगर के पास क्या कोई झील भी है, तो हाँ दोस्तों, श्रीनगर के पास एक झील है, वो कई बार पूछा जाता है, वो डल झील उसको कहा जाता है। तो इस बात को भी आपको क्या करना है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। तो ये है आपका डल झील। तो जो राइट आंसर मिलेगा, श्रीनगर का मुख्य शहर किस कौन सा है श्री कश्मीर का मुख्य शहर, तो कश्मीर का मुख्य शहर श्रीनगर। यह किस रिवर के पास है, झेलम रिवर के पास है। और ये कहाँ पर है, तो ये डल झील के पास है। यहाँ तक प्रश्नों को मैंने क्या कर दिया, आपको क्लियर कर दिया। कश्मीर घाटी का मुख्य शहर, यहाँ तक किसी प्रकार का कोई भी आपको समस्या आपको नहीं रहा होगा, तो यहाँ तक आपको मैंने क्लियर कराया। अगला प्रश्न मैं लेके चलता हूँ, ये तो बहुत बढ़िया प्रश्न है। कह रहा है आधी रात का सूरज किस देश को कहा जाता है। प्रश्न क्या कह रहा है कि आधी रात का सूरज किस देश को कहा जाता है, जापान को, स्विट्जरलैंड को, नॉर्वे को या इनमें से कोई नहीं। तो कह रहा है which is known as the land of the midnight, midnight sun किसको कहते हैं, आधी रात का सूरज किसे कहा जाता है। देखिएगा नॉर्वे को दोस्तों आधी रात का सूरज कहा जाता है, क्योंकि उसके पीछे कारण ये है कि नॉर्वे में आप देखेंगे यहाँ पे लगभग जो है मई से लेकर के, मई महीने से लेकर के जुलाई तक, यानी मई मई जून जुलाई, यानी लगभग ढाई से तीन मंथ तक, ढाई से तीन माह तक जो होता है, यहाँ पर ढाई से तीन माह तक जो होता है सूरज जो होता है दिखाई देता है। लगातार जो है ढाई से तीन माह तक सूरज कभी डूबता ही नहीं है, अर्थात सूरज डूबता नहीं है, सूरज का अंत नहीं होता है। ये सूरज जो होता है ये आपका ढाई से तीन महीने तक क्या करता रहता है, ये दिखाई देता रहता है, जिस वजह से ये प्रश्न जो होता है आपका इम्पॉर्टेंट हो जाता है। ये कह रहा है आधी रात का सूरज किसको कहा जाता है, तो इसको याद रखिएगा, नॉर्वे कहीं दिया होगा, ये आपका दिया हुआ है। एक प्रश्न और बनता है कि सूर्योदय सबसे पहले कहाँ पर होता है, ये मैंने आप लोगों को कराया हुआ था। तो सूर्योदय सबसे पहले आपका जापान में होता है, ये बातें भी आप याद रखिएगा। सूर्योदय जो है, सूर्योदय सबसे पहले, सूर्योदय सबसे पहले कहाँ पर होता है? तो सूर्योदय सबसे पहले जापान में होता है। इस बात को भी आपको क्या करना है, याद रखना है। सूर्योदय सबसे पहले कहाँ होता है? तो ये सूर्योदय आपका सबसे पहले जापान में होता है। ये दो तीन बातें जो जुड़ा हुआ था आपका, इस बात को यहाँ पर लिखिएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, सभी बातें आपको क्लियर, ये सभी बातें आप लोग लिख लीजिएगा। ये मैं साइड हो जा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लिया करिएगा, मैं साइड हो जाया कर रहा हूँ। चलिएगा, यहाँ तक क्लियर हुआ। अगला प्रश्न मैं लेके चल रहा हूँ। सत्यमेव जयते, बहुत बढ़िया प्रश्न आपसे पूछा गया है। सत्यमेव जयते, जब कोई सिक्का आप देखेंगे, जो आप प्रायः जो पैसा जो होता है, जब करेंसी जो भारत की जो मुद्रा है उस पर देखेंगे अशोक चक्र का चिन्ह लगा हुआ है, और वहीं पे जब अशोक चक्र का चिन्ह लगा हुआ है तो वहीं पे लिखा रहता है सत्यमेव जयते। वहीं से प्रश्न को पूछा गया है, कह रहा है सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि सत्यमेव जयते को कहाँ से लिया गया है, ये आपका प्रश्न है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, ये आपका कह रहा है मुंडको उपनिषद से लिया गया है, या ऋग्वेद से लिए हैं, या नाट्यशास्त्र से लिए हैं, या सामवेद से लिए हैं। तो सत्यमेव जयते जो लिया गया है ये मुंडको उपनिषद से लिया गया है। तो ये मुंडको क्या है, ये उपनिषद है, ये भी बात याद रखिएगा। और दूसरी चीज, सत्यमेव जयते का मतलब क्या होता है, ये देखिएगा, भारत का जो है आदर्श वाक्य है, ये भारतीय संस्कृति का जो है ये भारत का आदर्श वाक्य है, ये भारतीय संस्कृति का जो है ये वास्तव में ये आदर्श वाक्य है। इस बात को आप याद रखिएगा कि यह भारत का जो है ये आपका आदर्श वाक्य है, इस बात को भी आपको क्या करना है, याद रखना है। तो ये सत्यमेव जयते का मतलब क्या होता है, ये ये सत्य की ही सदैव विजय होती है। सत्यमेव जयते का अर्थ होता है सत्य की ही, सत्य की ही, ऐसे लिखिएगा, सत्य की ही सदैव विजय होती है, सत्य की ही सदैव विजय होती है। इस बात को याद रखिएगा। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, तो सत्यमेव जयते मुंडको उपनिषद से लिया गया है। अर्थात जो राइट आंसर है, अर्थात वो उसका जो प्रश्न का जो राइट आंसर है वो A is the right answer है। यहाँ तक कोई दिक्कत, जो लोग भी लाइव हैं?
चलिएगा अगला प्रश्न मैं लेके चलता हूं। अगला प्रश्न आपका क्या है? अगला कह रहा है चिल्का झील कहाँ पर स्थित है? प्रश्न आपसे क्या कह रहा है? चिल्का झील। ये मैंने कराया भी था, एनडीए वाले प्रश्नों में मैंने कराया हुआ था कि चिल्का झील किस दो नदियों के संगम मतलब कहाँ पर है, ये मैंने आप लोग को कराया हुआ था। कृष्णा और गोदावरी के दोनों के बीच में जो है आपका ये चिल्का झील पाया जाता है। कृष्णा और, ये मैं कराया था शाम वाले बैच में, कृष्णा और गोदावरी दोनों के मुहाना पर चिल्का झील पाया जाता है और यह खारे पानी की झील है। कैसी झील है? यह खारे पानी की झील है। इसको नोट कर लीजिएगा, यह खारे पानी की झील है। ये बात भी आपको क्या करना है, याद रखना है। ये कहाँ पर है? तो अर्थात यह चिल्का झील उड़ीसा राज्य में स्थित है। जो राइट आंसर है वो A is the right answer. आपके प्रश्न का जो सही आंसर है, पांचवें प्रश्न का जो आपका सही आंसर है, इसको याद रखिएगा। भारत का प्रशिक्षण संस्थान भी यहाँ पर है, तो यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं रहा होगा। क्लियर हो गया? अगला प्रश्न को तरफ चलिएगा। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है? अगला कह रहा है मिजोरम की राजधानी क्या है? मिजोरम, मिजोरम की राजधानी आइजोल, शिलांग या इम्फाल। मणिपुर की राजधानी जो है आपका इम्फाल है और मिजोरम की जो राजधानी है ये, ये आपका आइजोल मिजोरम की राजधानी है, ये आप याद रखिए। भारत के जब दक्षिण राज्यों की सीरीज, उधर वो दक्षिण का रहे, उत्तर पश्चिम राज्यों की जब सीरीज को आप देखेंगे यहाँ पर, ये उत्तर पश्चिम राज्यों की जो सीरीज है, अर्थात यहाँ पर ये जब पार्ट आप देखेंगे, भारत के उत्तर पश्चिम राज्यों की सीरीज देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये एक दो प्रश्न और पूछता है। यहाँ पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा त्रिपुरा और मिजोरम, अर्थात यही जो स्टेट है ये है आपका त्रिपुरा और यहाँ पर आपको मिलेगा मिजोरम। और इसी मिजोरम का कैपिटल आपसे पूछा गया है, उसका आइजोल। और कई सारे राज्य हैं, इसको याद रखिएगा। यहाँ पर जो आपको मिलेगा उसको बोलेंगे अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, इसको याद रखिएगा। और इसके बाद अरुणाचल प्रदेश के बाद जब हम देखेंगे तो यहाँ पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर जो है ये आपको मिलेगा मणिपुर।
और उसके बाद आपको मिलेगा आपको मणिपुर, नागालैंड, और ये आप याद रखिएगा। तो ये मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, और ये है आपका इधर त्रिपुरा और इधर मिजोरम और इधर नागा की पहाड़ियाँ। ये ये कई बार ये प्रश्न आपसे कई बार पूछे जाते हैं कि पूर्वोत्तर राज्यों का कौन सा मतलब सात बहनें हैं, तो इसमें एक आप मेघालय यहाँ पे जोड़ लीजिएगा, सेवन सिस्टर स्टेट जिनको कहा जाता है। तो यहाँ से भी प्रश्न आपसे कई बार आपसे पूछे जाते हैं। बहरहाल इसके कैपिटल, इस क्षेत्रों से कैपिटल कई बार पूछा जाता है और इस इन क्षेत्रों के कैपिटल जब पूछे जाते हैं, देखिए आपके ग्रुप GD के लिए ये क्षेत्रों का आप कैपिटल आपके लिए आपका, जैसे अरुणाचल प्रदेश का कैपिटल ईटानगर है, ये कई बार आपसे प्रश्न पूछा जाता है, तो इस बात को याद रखिएगा। ये कई बार ये सब प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। कह रहा है बिहू किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? लोक नृत्य से प्रश्नों को पूछा गया है। बिहू कहाँ का लोक नृत्य है? कह रहा है बिहार का, असम का या पंजाब का। तो बिहू जो लोक नृत्य है ये कहाँ का है आप बताइएगा। बिहू जो लोक नृत्य है ये असम का है और ये जनरली साल में तीन बार मनाया जाता है फसलों की कटाई के समय, तो इसको याद रखिएगा, यह साल में तीन बार मनाया जाता है, इस बात को आप याद रखिएगा। साल में तीन बार, साल में तीन बार क्या किया जाता है, इसको मनाया जाता है। इस बात को भी आपको क्या करना है, इसको याद रखना है। तो ये साल में साल में तीन बार मनाया जाता है, तो इसको आप याद रखिएगा। प्रश्न नंबर सातवां मैंने आपको बताया, सांस्कृतिक महोत्सव, ये प्रश्न कई बार आपसे पूछा गया है। अगला प्रश्न की तरफ मैं चलूंगा। अगले प्रश्न जो है आपका, वो अगला प्रश्न कहाँ पे लेंगे, तो इस प्रश्न को लेंगे हम लोग। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपसे कह रहा है लंदन किस नदी के तट पर स्थित है। कई बार पूछा जाता है कि लंदन किस नदी, देखिएगा लंदन किस नदी के तट पर है, तो लंदन जो है ये टेम्स नदी के तट पर। एक प्रश्न और पूछता है फ्रांस का कैपिटल पेरिस किस नदी के तट पर है, लिखिएगा पेरिस। पेरिस किस नदी के तट पर है? जो जो फ्रांस का कैपिटल पेरिस है, ये लंदन आपका टेम्स नदी के किनारे है और फ्रांस का जो पेरिस है ये सीन नदी के किनारे है, ये सीन नदी के किनारे। ये आप याद रखिएगा, ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है। अगर ये पूछे विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है, नील नदी है, ये भी पूछा जाता है विश्व की सबसे लंबी नदी।
ये सब प्रैक्टिस करके जाइए। विश्व की सबसे लंबी नदी, विश्व की सबसे लंबी नदी को नील नदी कहा जाता है, इसको याद रखिएगा। ये सूडान और मिस्र के क्षेत्रों में मुख्यतः प्रवाहित होती है, हालांकि इसका प्रवाह क्षेत्र तो कई देशों में है, सूडान और मिस्र से। इस बात को आप क्या करिएगा, याद रखिएगा। विश्व की सबसे लंबी नदी, ये आप याद रखिएगा। तो ये पेरिस सीन नदी के किनारे है। ये कई बार आपसे पूछा जाने वाले प्रश्न है, ये ऐसे प्रश्न है जो कई बार आपसे क्या करते हैं, प्रश्नों को पूछे जाते हैं, तो इस बात को देखते चलिएगा। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि अगला प्रश्न क्या है, एक नक्शे का उपयोग करके आप क्या ज्ञात कर सकते हैं। By using a map, use करके, मैप को यूज करके यू कैन फाइंड, आप किसको प्राप्त कर सकते हैं। तो कह रहा है कि एक नक्शे का उपयोग करके आप क्या ज्ञात कर सकते हैं, डिस्टेंस को ज्ञात करेंगे, दिशा को, या ऊंचाई को, या इनमें से सभी को ज्ञात करेंगे। तो एक नक्शे का उपयोग करके आप क्या कर सकते हैं, दिशा, दूरी और ऊंचाई तीनों के द्वारा, यानी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों का ही जो है मैपिंग आप देखेंगे गूगल मैप जब आप लोग प्रयोग करते हैं तो उसमें सभी चीज़ें हैं जो आपको बता देता है वो, यानी जीपीएस सिस्टम के माध्यम से वो सभी का लोकेशन दे देता है, यानी थ्री डायमेंशनल लोकेशन होता है यहाँ पर। ये चीज़ें ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, थ्री डायमेंशनल जो होता है ये लोकेशन आपका होता है। अगला प्रश्न मैं लेके चलता हूँ आपको। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है। ये बहुत बेहतरीन प्रश्न है आपके सामने। कह रहा है कि सशस्त्र बलों का प्रश्न आपसे कह रहा है सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है, Who is the supreme commander of the armed forces. देखिएगा आर्टिकल बावन कहता है कि भारत में एक राष्ट्रपति होगा, There shall be a president of India, यानी कि भारत में एक राष्ट्रपति होगा, यानी भारत का एक राष्ट्रपति होगा। इस बात को आपको क्या करना है, याद रखना है। और आर्टिकल यही जब आप तिरपन पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो वहां लिखेगा कि संघ की कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, और उसके बाद वह लिखता है कि सशस्त्र बलों का जो कमांडर होता है वो राष्ट्रपति होता है। तो यही आपसे पूछा गया है कि सशस्त्र बलों का जो कमांडर होता है, ये सशस्त्र बलों का कमांडर कौन होता है। इस बात को याद रखिएगा कि सशस्त्र बलों का कमांडर कौन होता है। इस बात को हमें क्या करना है, याद रखना है कि सभी सेनाओं का जो कमांडर होता है, तीन सेनाएं होती हैं। एक सेना होती है आपकी थल सेना, और एक सेना होती है आपकी वायुसेना, और एक सेना आपकी होती है नौसेना। यानी तीनों सेनाओं का जो प्रमुख होता है वो कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। तो इस बात को आपको याद रखना है। नौसेना में आपको याद रखना है, यहाँ का जो हेड होता है उसको एडमिरल कहा जाता है, इसका जो हेड को एडमिरल कहा जाता है, ये भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है। इसके हेड को एडमिरल कहा जाता है, एडमिरल कहा जाता है। और यहाँ पे आप थल सेना का एयर चीफ मार्शल कहा, उसको बोल चीफ कमांडिंग ऑफिसर कहा जाता है, लेफ्टिनेंट कहा जाता है। इसमें जो थल सेना का होता है चीफ कमांडिंग ऑफिसर होता है, और यहाँ पर आपका एयरफोर्स ऑफिसर होता है। तो इस बात को आपको क्या करना है, इस बात को आपको तीनों ही बातों को आपको याद रखना है। कई कई बार आपको यहाँ से भी आपसे प्रश्नों को पूछ, एडमिरल वाला कई बार प्रश्न पूछा गया है और यहाँ वाला आपका पूछ, कई बार आपसे प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं। तो आपसे प्रश्न क्या कह रहा है, रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो जो रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर है यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, यानी दसवें प्रश्न का जो सही आंसर है वो आपका कौन सा आंसर जा रहा है, सी जा रहा है। क्लियर हो गया? दस प्रश्नों तक हम लोगों ने आपसे क्या कर लिया, यहाँ तक मैंने आपको क्या कर दिया, यहाँ पर अब सभी बातें आपको क्लियर कर दिया गया। यहाँ तक आई होप जो जहाँ पे एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है वहाँ पर आपको एक्सप्लेनेशन पूरा मिलेगा। अगला प्रश्न जो है, ये तो प्रश्न मैं कई बार आपको पढ़ाते आया हूँ, ये तो कई बार मैंने पढ़ाते आया हुआ आया है, आप इसको बताइएगा। ये कई बार मैं आप लोगों को पढ़ाया हूँ इस प्रश्न को। इनमें से दुनिया का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? प्रश्न आपसे कह रहा है दुनिया का सबसे गहरा महासागर, आपसे कह रहा है दुनिया का सबसे गहरा महासागर प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अरब महासागर, इनमें से कोई नहीं। तो जो दुनिया का सबसे गहरा महासागर है उसको क्या कहते हैं? प्रशांत महासागर कहते हैं। ये मैं कई बार बताया हूँ। यहीं पर आपको एक मिलेगा ट्रेंच, उस ट्रेंच को बोलते हैं मेरियाना ट्रेंच के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे जो ट्रेंच आपको मिलता है उस ट्रेंच को बोलते हैं मेरियाना ट्रेंच कहा जाता है। इस बात को भी आप क्या करिएगा, याद रखिएगा, इसको मेरियाना ट्रेंच के नाम से क्या किया जाता है, जाना जाता है। तो जो राइट आंसर है अर्थात उसका right answer A is the right answer है। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे हम। इसके बाद यहाँ तक चीज़ें आपको समझ में आई कि नहीं, एकदम इत्मीनान से आप समझ लीजिएगा, यहाँ पे आपको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगला प्रश्न चलते हैं। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है, भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब मुक्त कब मुक्त किया? भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब मुक्त कराया? ये 1961 में पुर्तगाली जो थे भारत में कब्जा किए थे। देखिएगा यहीं पे प्रश्न बनता है, पुर्तगाली सबसे पहले आने वाली कंपनी थी, कहाँ थे? पुर्तगाली सबसे पहले, पुर्तगाली सबसे पहले भारत आने वाले थे।
यानी चौदह सौ अंठानवे में वास्को द गामा पहली बार आता है। इसके बाद दूसरा जो प्रश्न आपका क्या बनता है, दूसरा प्रश्न बनता है सबसे अंत में जाने वाली जो कंपनी थी यानी पुर्तगाली जो थी, ये पुर्तगाली जो थी, ये पुर्तगाली सबसे अंत में जाने वाली भी कंपनी थी। इस बात को भी आपको याद रखना है। यानी ये सबसे अंत में गई, यानी 1961 में क्या करती है, ये भारत से बाहर जाती है। इस बात को भी हमें क्या करना है, याद रखना है। सबसे अंत में जाने वाली कंपनी ये है आपकी, यानी पुर्तगाली। इनका सबसे पहली फैक्ट्री कहाँ पे था पुर्तगालियों का, वो आप याद रखिएगा, ये भी कई बार पूछा गया प्रश्न है। पुर्तगालियों की सबसे पहली फैक्ट्री जो थी वो कोची में थी। तो यह था जो राइट आंसर आपका मिलेगा वो 1961 था। ये प्रश्न आपका क्लियर हो गया। पुर्तगालियों का पहला वायसराय का कौन था, ये कई बार आपसे पूछा जाता है, अल्बुकर्क या अल्मीडा, तो अल्बुकर्क था, अल्मीडा अल्मीडा था। अल्बुकर्क वास्तविक संस्थापक माना जाता है पुर्तगालियों का। ये भी कहीं लिख लीजिएगा, अल्मीडा जो था पुर्तगालियों का पहला था, अल्मीडा जो था ये प्रथम प्रथम गवर्नर था, और जो था आपका ये फर्स्ट था, और इसके बाद से वास्तविक जो था उसका नाम था अल्बुकर्क, उसका नाम था अल्बुकर्क। तो जो राइट आंसर है वो, वो जिसको वास्तविक बोला जाता है। तो प्रश्न का आपका सही जवाब आपका मिल गया होगा। इतना डायमेंशन मैंने आपको क्या कर दिया, इतने डायमेंशन प्रश्न कितने हो गए, बारह प्रश्नों को मैंने आपसे क्या किया, डिस्कस कर दिया। अगला प्रश्न जो है, अगला प्रश्न मैं लेके चलता हूँ, देखिएगा ये तो मैं अभी डिस्कस ही किया था। तेरहवें प्रश्न को मैंने डिस्कस किया था, पेरिस किस नदी के किनारे है, सीन, थेम्स, वोल्गा। मैंने बताया था ना, पेरिस जो है ये सीन नदी के किनारे है, और टेम्स नदी के किनारे जो है ये आपका कौन सा है, लंदन, लंदन। ये अभी मैं आपको डिस्कस ही किया था, मैं दिखाता हूँ। देखिए प्रैक्टिस सेट से यही फ़ायदा होता है कि प्रश्न जो है आपको मिलने लगते हैं। ये देखिएगा पेरिस, ये मैं आपको एक्सप्लेनेशन में मैंने बताया, ये प्रश्न आठ, आठवें का जो मैं एक्सप्लेनेशन आपको दिया हूँ, ये आठवें का एक्सप्लेनेशन ही आपको कहाँ पे मिल रहा है, आठवें का एक्सप्लेनेशन ही आपको बारहवें प्रश्न में आपको मिल रहा है, यानी बारहवें तेरहवें प्रश्न में मिल रहा है। यानी आठवें का जो मैं एक्सप्लेनेशन किया था वो आपको तेरहवें प्रश्न में मिल जाता है। ओ सॉरी, तो ये तेरह प्रश्न, तेरह प्रश्नों तक हम लोगों ने क्या किया, आपसे बातें किया। इसके बाद जो है आपका अगला जो प्रश्न है आपका, तेरह। चौदह प्रश्न क्या है? राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान। प्रश्न क्या कह रहा है? राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान किस शहर में स्थित है? रीवा में, जयपुर में या चंडीगढ़ में या लखनऊ में? तो जो राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान है ये है आपका लखनऊ में। ये प्रश्न भी मैंने आप लोगों को कई बार इसको कराया हुआ है, राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान। अगर आपसे पूछे कि वो खेती, उसको सब्जी उद्यान, तो सब्जी के लिए बनारस है, इस बात को याद रखिएगा, बनारस में दिया हुआ नहीं है, ये प्रश्न पूछा जाता है। तो साइंस के ये एच वन एन वन जो, जो जीएस के जो पार्ट थे वो मैंने आपको जीएस के पार्टों को कंप्लीट करा दिया। इसके बाद आपको साइंस के प्रश्न को मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, एच वन एन वन क्या है? ये कफ है, बर्ड फ्लू है या स्वाइन फ्लू है? ये बर्ड फ्लू है या स्वाइन फ्लू है या नॉन ऑफ दीज है? तो एच वन एन वन जो है ये स्वाइन फ्लू कहा जाता है। आप देखेंगे अभी कोरोना चल रहा है और कोरोना अपने ऐसा सुना जा रहा है कि चीन में है जो है बीहड़ उत्पात जो है उत्पाद पुनः से मचाया हुआ है। तो यानी कि बात जो है वो कोरोना की वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है और फिर से जो है आहट जो है कोरोना का आहट फिर से सुनाई देना शुरू हो गया है, या यूँ कहें कि कहीं कहीं दिखाई दे रहा है, हमारे लिए क्या हो रहा है, सुनाई देना शुरू हो गया। इसी तरीके से ये स्वाइन फ्लू होता था। स्वाइन फ्लू जो जनरली था, कहा जाता था मुर्गे या बकरियों, खास तौर से मुर्गे में ये की वजह से ये फैलता था और इसमें व्यक्ति को सर्दी होती थी और सर्दी होने के बाद उसका जो पूरा फेस होता था वो लाल हो जाता था। तो इस तरीके की बीमारियों को स्वाइन फ्लू कहते हैं, जिसको H one N one virus के कारण से होता है। और बाकी तो कोरोना तो हर बच्चा जान रहा है, आजकल का जो बच्चा बोल लेता है उसको पता है कि कोरोना क्या होता है। इसमें जो होती है शरीर का जो, जो आपका जो, जो आपका श्वसन तंत्र है वो रेस्पिरेटरी सिस्टम को ही वो क्या करते हैं, पूरी तरीके से प्रभावित कर देता है और व्यक्ति को क्या हो जाता है, ऑक्सीजन की सप्लाई बाधित हो जाती है। जब व्यक्ति की ऑक्सीजन की सप्लाई बाधित हो जाती है तो व्यक्ति की स्वाभाविक सी है कि डेथ हो जाती है। तो कोरोना एक वैश्विक महामारी है जो, जो चीज़ें आपको देखने को बार-बार यहाँ पे मिल रही हैं। अगले प्रश्न की तरफ मैं चलूँगा। लाफिंग गैस किसको कहते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को, सल्फर डाइऑक्साइड को, हाइड्रोजन पेरोक्साइड को या नाइट्रस ऑक्साइड। आप नाइन टेंथ में पढ़े होंगे तो आपको बताया हो जाता होगा नाइट्रस ऑक्साइड को, एन टू ओ को जो है लाफिंग गैस कहा जाता है, नाइट्रस ऑक्साइड।
नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड को जो है ये लाफिंग गैस के नाम से क्या किया जाता है, जाना जाता है। नाइट्रस ऑक्साइड को लाफिंग गैस के नाम से नाइट्रस ऑक्साइड को क्या किया जाता है, जाना जाता है। ये पहला पॉइंट आप याद रखिएगा। तो लाफिंग गैस किसको कहते हैं, ये नाइट्रस ऑक्साइड को ये लाफिंग गैस कहा जाता है। ये बात आपका स्पष्ट हो गया होगा। अर्थात लाफिंग गैस किसको कहते हैं। इसकी खोज प्रिस्टले ने सत्रह सौ तिरानवे में किया था। ये कहीं लिख लीजिएगा, इसकी खोज सत्रह सौ, लाफिंग गैस की खोज सत्रह सौ तिरानवे में प्रिस्टले ने किया था। इस बात को भी याद रखिएगा, इसकी खोज सत्रह सौ तिरानवे में प्रिस्टले ने किया था। तो ये बात याद रखिएगा। नाइट्रस ऑक्साइड जिसका जो जो केमिकल जो मैं आपको फार्मूला बताया एन टू ओ है, इसे लाफिंग गैस भी कहा जाता है, प्रिस्टले। तो यहाँ तक भी सभी बातें हमने आपसे क्लियर किया। अगला प्रश्न जो है आपका, अगला प्रश्न कह रहा है कि आपसे कह रहा है कि एल्यूमिनियम का कौन सा महत्वपूर्ण अयस्क है? नहीं तो चल रहा सही है। एल्यूमिनियम का कौन सा अयस्क है, एल्यूमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क कौन सा है? तो एल्यूमिनियम का जो सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है बॉक्साइट है, कच्चा जस्ता है, या कैल्साइट है, या शीशे की कच्ची धातु है। तो याद रखिएगा जो एल्यूमिनियम का जो सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है उसको बॉक्साइट कहा जाता है। यानी बॉक्साइट के अयस्क को, मुख्य अयस्क को बॉक्साइट कहा जाता है। जिसका अगर केमिकल फार्मूला कहें तो A L two O three, याद रखिएगा A L two O three two H two O, यानी इस, ये जो है इसका केमिकल फार्मूला है। तो ये आप याद रखिएगा। बॉक्साइट का जो है आपसे सत्रह प्रश्नों को मैंने आपको सॉल्व कराया। A L two O three two O H two two H two O को हम क्या कहते हैं, बॉक्साइट कहते हैं। और ये बॉक्साइट जो होता है किसका अयस्क होता है, तो इसको याद रखिएगा। तो इस ये जो बॉक्साइट है ये आपका एल्यूमिनियम का अयस्क होता है। सत्रह प्रश्न मैंने आपको क्लियर कराया। अगला प्रश्न की तरफ मैं चलता हूँ। अगला प्रश्न, आग बुझाने के लिए कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? कई बार आप देखे होंगे कि आग बुझाने के लिए जो है, हम्म, आग बुझाने के लिए जो है, आग आग बुझा सर जो है यहीं पे आज टेक्निकल का काम कर रहे हैं, थोड़ा सा इधर उधर हो जाएगा दिक्कत हो जाएगी ना सर। हाँ, तो ये चीज़ें हैं। आग बुझाने के लिए कौन सी, ऐसे भी हम लोग क्लास जो है कभी कभी बंद हो गई, उस दिन दिक्कत हो गया था। हाँ, आग बुझाने के लिए कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? तो आग बुझाने के लिए नियान का प्रयोग करते हैं, या नाइट्रोजन का, या कार्बन डाइऑक्साइड को। आग बुझाने के लिए जो है ये कार्बन डाइऑक्साइड का क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। तो ये बातें आपका क्लियर हो गया होगा। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा स्तनपायी जीव अंडे देता है। तो ऐसा कौन सा स्तनधारी है जो अंडा देने का काम कर लो? आप तक आप लोगों ने पढ़ा होगा कि स्तनधारी क्या करता है, ये ये बच्चे को जन्म देता है, लेकिन वो कौन सा जीव है जो जो स्तनधारी भी होता है, यानी अपने बच्चे को दूध भी, भी पिलाता है और उसके बाद से अपने बच्चे को जन्म भी देता है। ये प्रश्न आपसे पूछा गया है। तो याद रखिएगा, चमगादड़ है, कंगारू है, गिलहरी है या प्लेंटिपस है। तो ये प्लेंटिपस जो होता है जीव है जो क्या करता है, ये पहले बच्चे को जन्म देता है, फिर उसके बाद मतलब कहने का मतलब स्तनधारी है और पहले जीव, पहले इसके पास अंडे होते हैं, पहले अंडे देगा, फिर उससे जीव बनेगा, तब वो क्या करेगा, उसको दूध पिलाएगा। यानी कि ये उस तरीके से जीव है जो अंडे देगा, अंडे से बच्चे का निर्माण करेगा, तब बच्चे को क्या करेगा, दूध भी पिलाने का काम करता है। तो इसको आप याद रखिएगा, प्लेंटिपस होता है। और ये कंगारू जो होता है ये तो बच्चे को जन्म देता है, दूध भी पिलाने का काम करता है। तो ये D is the right answer. अगला प्रश्न क्या कर, लेप्रोस्कोपी किससे जुड़ा? बहुत बढ़िया प्रश्न है आपका। लेप्रोस्कोपी किससे जुड़ा हुआ है? ये ये बायोलॉजी के शब्द वाले प्रश्न है। ये रडार से संबंधित है। रडार तो ये तो फिजिक्स की भाषा है। Radar, sonar, sound navigation satellite, radio, radio इसमें तरंगे भेजी जाती है रडार में, तो ये तो आपका होगा ही नहीं। लेजर, ये तो ये भी आप लेजर बीम की किरणों का प्रयोग, ये तो कोई सवाल ही नहीं बनता है। ये तो आपका जो है पथरी वगैरह किसी को हो जाता है तो उसके लिए लेजर बीम किरणों का प्रकाश की तेजी के साथ यानी तीव्रता के साथ पुंजों को मारा जाता है तो उसे लेजर कहा जाता है। तो लेजर बीम आपका होगा नहीं लेप्रोस्कोपी में। तो ये ऊतकों का विज्ञान, साइंस ऑफ टिश्यूज कहेंगे। तो ऊतकों का विज्ञान टिश्यू कहाँ कहा जाएगा? कोशिका और टिश्यू के अध्ययन को तो कोशिका विज्ञान अलग ही वो सिलेबस होता है। यहाँ पे इसको बोलेंगे प्रसूति शास्त्र संचालन, ये गाइनोलॉजिकल कहा जाता है, ये सही है, गाइनोलॉजिकल ऑपरेशन को कहा जाता है लेप्रोस्कोपी। ये D is the right answer है। इसमें जो होता है प्रकाश और लेंस दोनों के सहयोग के सहायता से क्या किया जाता है, इसमें कार्य किया जाता है। लेंस जो, लेंस जो होता है क्या, गाइनो, गाइनोकोलिस्ट होते हैं, जो प्रसूति विज्ञानी जो होती हैं, महिलाएं खासतौर से इसमें होती हैं, वो लेंस का प्रयोग करती हैं और हल्की हल्की छोटी छोटी मशीनरियों का प्रयोग करती हैं। और ये जब, जब महिलाओं को जो, को जब समस्याएं कोई होती हैं तो उनके लिए निदान के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो उस, उसके अध्ययन को लेप्रोस्कोपी कहा जाता है। याद रखिएगा, ये लेप्रो, लेप्रो उसको ना समझिएगा कुष्ठ रोग वाले का, ये वाला ना समझिएगा। पदार्थ की चौथी अवस्था क्या होती है? देखिए पदार्थ की तीन अवस्था आप लोगों ने तो सुना होगा।
तीन अवस्था आप लोगों ने सुना होगा पदार्थ की। पहली अवस्था आप लोगों ने सुना होगा ठोस होती है, और दूसरी अवस्था क्या होती है, द्रव्यमान होती है, और तीसरी ठोस द्रव्यमान का द्रव, दूसरी अवस्था ठोस द्रव, और जो तीसरी अवस्था जो होती है उसको गैस कहा जाता है। तो तीन अवस्थाएं तो आप लोगों ने सुना होगा कि ठोस, द्रव, गैस, लेकिन इसके बाद की अवस्था को आप लोगों ने नहीं सुना होगा। तो जो चौथी अवस्था होती है उस चौथी अवस्था को हम क्या कहते हैं, प्लाज्मा कहा जाता है। यानी C is the right answer. जो आपके प्रश्नों का जो सही जवाब है वो सी आ रहा है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ये तो बढ़िया प्रश्न है। Which of the following is a mixed fertiliser, निम्नलिखित में से कौन एक मिश्रित फर्टिलाइजर है यानी उर्वरक है? यूरिया है, अमोनियम सल्फेट है, या सीएएम है, या एनपीके है। कह रहा है एक मिश्रित फर्टिलाइजर कौन है, बताइएगा। ये बढ़िया प्रश्न है, ये ये सिंपल सा प्रश्न है, इसको आप कर लेंगे। तो एनपीके जो होता है ये या ये एक मिश्रित फर्टिलाइजर होता है। एन मतलब नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, ये याद रखिएगा। इसमें कई सारे जो होते हैं, जो जो उर्वरक होते हैं उनका मिश्रण होता है। तो जो राइट आंसर है ये D is the right answer है आपका, ये चीज़ आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न क्या है, यूरिया में तो ज़्यादा से ज़्यादा नाइट्रोजन की ही मात्रा होती है, लगभग 78% के आसपास, 46। गाय का दूध किसका समृद्ध हो स्रोत होता है? गाय का दूध में विटामिन ए है, विटामिन बी है, या सी या डी। याद रखिए, ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है। विटामिन बी जो होता है गाय के स्रोत, गाय के दूध का सर्वोत्तम स्रोत विटामिन बी से प्राप्त होता है। यानी बी जो विटामिन बी प्राप्त होता है ये गाय के दूध से, गाय का जो दूध होता है, ये गाय का दूध जो है ये सर्वोत्तम स्रोत है। इस बात को आपको क्या करना है, इस बात को आपको याद रखना है। तो ये सर्वोत्तम स्रोत है ये गाय का दूध, इस बात को आप याद रखिएगा। ये प्रश्न आए तो सर्वोत्तम और गाय का दूध। ए के लिए गाजर प्रमुख होता है और सी के लिए आपको, मैंने आपको पढ़ाया था एस्कॉर्बिक एसिड, सी जो आंवला या खट्टे फलों में पाया जाता है। ये प्रश्न भी आप याद रखिएगा, ये खट्टे फलों में पाया जाता है, संतरा हुआ, ये प्रश्न कई बार आपसे पूछा जाता है। और इसके बाद विटामिन डी जो आपको धूप से प्राप्त होता है। तो प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, गाय का दूध किसका समृद्ध स्रोत है? तो विटामिन बी का। याद रखिएगा विटामिन बी यानी गाय के दूध में प्रचुर मात्रा में आपको प्रोटीन मिलती है, प्रचुर मात्रा में जो होती है ये प्रोटीन पाया जाता है। तो ये भी याद याद रखिएगा, प्रचुर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। जहाँ पर जिससे एक्सप्लेनेशन जितनी ज़रूरत होगी वहाँ पे आपको उतना एक्सप्लेनेशन किया जाएगा। ये शुद्ध रूप से बायोलॉजी का प्रश्न है, जो बायो के स्टूडेंट होंगे उन वो ये सब पढ़े होंगे, नहीं भी पढ़े होंगे तो उसे कोई लेना देना नहीं है। ये सभी के सभी प्रश्न आपसे कई बार एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। तो 23 प्रश्नों को हमने क्या कर दिया, यहाँ पर मैंने क्लियर किया। अगला प्रश्न जो है, टाइफाइड बीमारी कहाँ होता है? ये मैं आपको ये भी पढ़ाया हुआ प्रश्न हूँ। टाइफाइड का बीमारी किससे होता है? कल वाले प्रैक्टिस सेट में कराया था मैंने। लीवर में होता है, पेट में होता है, या स्टमक में, या लंग्स में, या इंटेस्टाइन में होता है। तो टाइफाइड जो होता है ये जीवाणु जनित रोग होता है। कैसा रोग होता है ये पूछता है, जीवाणु जनित रोग है या विषाणु जनित रोग है। तो जो टाइफाइड होता है यह जीवाणु जनित रोग होता है, यानी जीवाणुओं के द्वारा होता है। और ये करता क्या है कि जो गंदा पानी या जो अस्वच्छ भोजन की वजह से जो होता है ये शरीर के अंदर चला जाता है। जैसे मान लीजिए कि अगर आपने खाना बनाया और बर्तन सही नहीं धुलाई दे रही है, साफ सफाई नहीं किया जा रहा है, तो गर्मी के दिनों में ज़्यादातर टाइफाइड होता है या ठंडी में थोड़ा कम चल जाता है, गर्मी के दिनों में होता है। होता क्या है कि ये बैक्टीरियल वायरस होता है, बैक्टीरियल डिजीज होता है, उस बैक्टीरिया आपके शरीर के अंदर प्रवेश कर जाता है। गंदे पानी या गंदे भोजन या आप जब बनाते समय बर्तन वगैरह साफ सफाई नहीं रखते हैं तो वहाँ पे जो है ये क्या करता है, टाइफाइड आपके शरीर के अंदर प्रवेश कर गया और जो लीवर होता है उसको ये क्या करता है, इफेक्ट कर देता है, जिसकी वजह से व्यक्ति के अंदर जो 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 भोजन होता है भूख नहीं लगती है और शरीर जो होता है धीरे धीरे करके क्या हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। तो ये बात आप याद रखिएगा। अर्थात जो राइट आंसर है वो A is the right answer. 24 प्रश्न का मैंने आपको बताया। इसके बाद का जो प्रश्न है ये तीन जड़ों का दांत, ये तो बिना मतलब का है, मोलर, इंसी, इंसाइजर और केनाइन। केनाइन जो काटने वाला होता है, सामने की दांत को केनाइन कहा जाता है। और तीन जड़ों का दांत किसको कहते हैं, तो ये मोलर को कहा जाता है। मोलर, इंसाइजर और केनाइन, कृदंत मतलब ये बगल वाला दांत जो होता है उसको, तो ये ये दांतों के, जैसे मनुष्य के अंदर जो दांते पाए जाते हैं उसके प्रकार हैं ये। तो ये याद रखिएगा, तीन जड़ों के दांत जो होता है इसको मोलर को कहा जाता है। तो इसके बाद का जो प्रश्न है, 25 प्रश्नों के बाद, लार किसके पाचन में मदद करता है? लार किसको पचाने में, प्रोटीन को, वसा को, या फाइबर को, या स्टार्च को? तो याद रखिएगा लार जो होता है, ये लार जो होता है स्टार्च को पचाने में क्या करता है, मदद करता है। लार प्रोटीन, वसा और फाइबर को पचाने में मदद नहीं करता है। कहीं लिख लीजिएगा स्टेटमेंट वाइज, लार जो होता है यह प्रोटीन, वसा और फाइबर, प्रोटीन, वसा और फाइबर को पचाने में, ये तीनों जो है, इस तीनों को पचाने में जो है ये क्या करता है, मदद नहीं करता है। प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है लार किसके पाचन में मदद करता है। तो जो लार पाचन में मदद करता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको आप याद रखिएगा, ये है आपका स्टार्च।
प्रोटीन, वसा और फाइबर को जो है ये लार पचाने का काम नहीं करता। जब आप भोजन को ग्रहण करते हैं तो उस जो, जो, जो मुख होता है वहीं से पचना क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है। तो इस बात को याद रखिएगा। अगला क्या कहा है, कम दर्शिता की वजह क्या है। देखिएगा रेटिना पर प्रकाश की किरणें जब नहीं बन पाती हैं तो जब रेटिना पर क्या होता है, अगर प्रकाश की किरणें आपके रेटिना पर पड़ रही हैं वो क्या करती हैं, वो सही तरीके से अगर रेटिना, या तो रेटिना के पहले ही प्रकाश किरणें पुंज बन जाएं या रेटिना के बाद आपको प्रकाश किरणों का पुंज बने, तो इस तरह की दृष्टि दोष को या तो दूर दृष्टि दोष कहेंगे या तो निकट दृष्टि दोष कहेंगे। तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि कम दर्शिता की वजह से क्या होता है, अर्थात शॉर्ट साइटनेस जिसको कहा जाता है, आंख की पुतली का स्थानांतरण होता है या कमजोर मांसपेशियां हो जाती है या नेत्र गोलक का बढ़ जाना, इसी को बोलते हैं आई बाल जो होता है अगर बढ़ जाता है तो आई बाल के बढ़ने की वजह से दूर की वस्तुएं जो होती हैं हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं। इस कंडीशन को कहा जाता है कम दूरशिता, यानी दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से जब नहीं दिखाई देती हैं तो उसे क्या बोलते हैं, कम दूर, दूर, दूरशिता कहा जाता है। तो अर्थात इसमें क्या होता है, यहाँ पे जो होता है नेत्र गोलक जो होता है, आई बाल्स होता है, ये बढ़ जाता है, जिसकी वजह से जो है रेटिना पर प्रकाश की किरणें पुंजित नहीं हो पाती हैं। इस बात को याद रखिएगा, प्योर फिजिक्स का प्रश्न है ये। अगला कह रहा है एक वयस्क मनुष्य का औसत वजन कितना होता है। ये, ये कई बार पूछा जाता है कि एक वयस्क पुरुष का मस्तिष्क का वजन कितना होता है। The weight of an average the weight of an average human male brain is about, कितने का होता है मनुष्य के वयस्क जो पुरुष का मस्तिष्क का वजन कितना होता है, एक केजी का होता है या बारह सौ का होता है या आपका कह रहा है तेरह सौ पचास या आप याद रखिएगा पंद्रह सौ। ये जो मनुष्य का जो, जो आपका जो वजन होता है वो तेरह सौ पचास, यानी जो राइट आंसर है आपका वो राइट आंसर है ये C is the right answer. अगला प्रश्न क्या है, पानी का अधिकतम घनत्व कितना होता है। कई बार ये प्रश्न सीधे सीधे आपसे पूछा जाता है और सीधे सीधे आप इसको याद रखिएगा, ज़्यादा इसमें कुछ समझने की कोशिश ना करिएगा। वाटर हैज मैक्सिमम डेंसिटी, जो पानी का जो अधिकतम घनत्व होता है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, सौ डिग्री सेंटीग्रेड, चार डिग्री सेंटीग्रेड, ये, ये चार डिग्री सेंटीग्रेड, ये सब पेट प्रश्न है जो कई बार एग्जाम्स में आपसे जो होते हैं ये पूछे जाते हैं। ट्वेंटी नाइन प्रश्नों को हम लोगों ने क्या कर लिया, आपसे डिस्कस किया। इसके बाद प्रश्न जो है आपके और भी आपको मिलेगा प्रश्न। अगला प्रश्न जो है देखता हूँ क्या है, निम्नलिखित से कौन सा रोग आमतौर पर हवा के माध्यम से फैलता है। ये देखिएगा, अभी मैं टाइफाइड से रिलेटेड आपको बताया, इन्फ्लुएंजा से रिलेटेड बताया, विटामिन से रिलेटेड, इतना जबरदस्त आपके प्रैक्टिस सेट है मेरे भाई, अब मैं क्या बताऊं। देखो डिजीज से आपको प्रश्नों को दिया गया है।
विटामिन से आपको प्रश्नों को दिया गया है, प्रश्न यहीं से तो पूछते हैं, और फिजिक्स में भी उन्होंने डिजीज करके दिया है, लेंस से, प्रकाश वाले टॉपिक से प्रश्न ज़्यादातर पूछे जाते हैं फिजिक्स में, और केमिस्ट्री में भी जहाँ, तो बहुत एक कंपाइलेशन के साथ आपको YCT जो है Practice Set को करा रहा है। ये Practice Set बहुत सोच समझ के विषय विशेषज्ञों के दिशा निर्देशन में बनाई गई है। तो याद रखिएगा, जो विषय विशेषज्ञ होते हैं उनके सलाह में ये Practice Set बनाई गई है, और वो विषय विशेषज्ञ ऐसे विषय विशेषज्ञ हैं जिनका 20-25 सालों से लगभग इसी क्षेत्र में काफ़ी एक बड़ा अनुभव रहा है। ये चीज़ें आप याद रखिएगा। तो ये कह रहे हैं कौन सा रोग आमतौर पर हवा के माध्यम से फैलता है? तो जो हवा के माध्यम से जो फैलता है उसको क्या कहते हैं? तो ये प्लेग है या टाइफाइड है या क्षय रोग है या हैजा है। तो हवा के माध्यम से फैलने वाले रोग जो होते हैं ये टीबी होता है। आप सुने होंगे जिसको ट्यूबरक्लोसिस कहा जाता है। तो जब ये ट्यूबरक्लोसिस कहा जाता है इसको, जब टीबी हो जाता है तो कहा जाता है अगर वो खांस देगा तो उसके बगल में बैठने वाला व्यक्ति भी क्या हो जाता है, उससे प्रभावित हो जाता है। 2024 तक भारत की सरकार ने इस लक्ष्य को रखा था कि जो है टीबी मुक्त भारत को क्या किया जाए, इस लक्ष्य को प्राप्त किया जाए। और आप देखे होंगे डाट डाट्स केंद्र चलाए जाते हैं, टीबी को मुक्त करने के लिए डाट्स केंद्र चलाए जाते हैं, जिसमें फ्री में जो है टीबी वालों को दवाइयाँ सरकार की तरफ से क्या कर दी जाती है, मुफ्त दी जाती है। अमिताभ बच्चन इसका प्रचार भी करते हैं, एमडीआर टीबी कहा जाता है। तो इस बात को आप याद रखिएगा, ये हवा के माध्यम से फैलने वाला रोग होता है। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है वायुमंडल का ऊपरी हिस्सा ओजोन परत हमें किससे बचाती है? मैं कई बार इसको बता चुका हूँ। ओजोन किरणें क्या करती हैं? पराबैंगनी किरणों से क्या करती हैं? ये रक्षा करती हैं। और पराबैंगनी किरणें यानी यूवी रेज जिसको बोला जाता है, और ये यूवी रेज जो होती है इसको अल्ट्रा वायलेट किरणें कहा जाता है। ये जो यूवी रेज होती हैं यानी इसको अल्ट्रा वायलेट किरणें कहते हैं, ये गर्मी पैदा करने वाली किरणें होती हैं। अगर ओजोन के लेयर को आप डिप्लेट कर लोगे तो ये जो पराबैंगनी किरणें आ रही हैं, ये पराबैंगनी किरणें क्या करेंगी, पृथ्वी पर सीधे सीधे एंट्री कर जाएंगी। तो इसको रोकने के लिए जो होता है इसको पराबैंगनी किरणें होती है। ये गर्मी पैदा करने वाली किरणें यानी उतने ही आने, ये सूर्य से तो आने देती है किरणों को, लेकिन ये किरणें जा नहीं पाती है, जिसकी वजह से शॉर्ट वेव और लॉन्ग वेव रेडिएशन का कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ था। इसके बाद के प्रश्नों को मैं लेके चलता हूँ। हवाई वाहनों में शुद्ध इंजन किसके, ईंधन इंजन किसके होता है, या ईंधन, ईंधन को बोलेंगे फ्यूल बोला जाता है इसको। Aviation fuel for jet aeroplanes consist of purified.
पेट्रोल का, मिट्टी का तेल का, गैसोलीन का, पेट्रोल या केरोसिन या गैसोलीन या डीजल कहा जाता है। तो हवाई विमानों में शुद्ध जो ईंधन होता है वो उसको बोलते हैं मिट्टी का तेल, यानी B is the right answer. अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है? अगला प्रश्न आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन ग्रंथि नहीं है? बहुत बढ़िया प्रश्न। स्टमक नहीं ग्रंथि है, या यकृत नहीं है, गुर्दा या अग्नाशय नहीं है। तो इसको बताइएगा कौन सी ग्रंथि नहीं है आपका। यहाँ तक सभी बातें आपको क्लियर हो गया होगा। तो जो पेट होता है, स्टमक जो होता है, ये ग्रंथि नहीं होता है। बाकी आप देखेंगे लीवर में भी छोटी-छोटी आप देखेंगे कभी बकरे का या आप किसी का बकरे का कभी कटते हुए आप देखिएगा, या मुर्गे की जो पथरी है कभी आप उसको देखिएगा तो उसमें धारियाँ होती हैं, that is called ग्रंथियाँ होती हैं उसमें। तो अर्थात ये, ये, ये लीवर में ग्रंथियाँ होती हैं। तो ये गुर्दा जो होता है, गुर्दा में भी आप देखेंगे कभी जो है ये जो कभी बकरे का जब गुर्दा कटेगा आप देखेंगे उसमें ब्लड आता रहता है। जो, तो जो ब्लड आता है जब उसको दो फाड़ करता है ना, जो काटने वाला होता है, तो उसे ग्रंथियों के माध्यम से उसमें ब्लड का सर्कुलेशन होता है। तो अर्थात जो राइट आंसर है ये गुर्दा भी होगा, ये आपका, ये आपका यकृत भी होगा, और यहाँ पे क्या कह रहा है पेनक्रियाज भी होगा, यानी अग्नाशय से अग्नाशयी रस का स्रावण होता है। तो जो राइट आंसर है जो आपका पेट जो होगा ये आपका, ये क्या होगा आपका, ये आपका नहीं आंसर होगा। अर्थात ये, ये प्रश्न को हम क्या करेंगे, निगलेक्ट करेंगे। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ज्यादा दूरी वाले फोटोग्राफी किसके द्वारा सुसाध्य बनाई जाती है? प्रकाश के द्वारा, एक्सरे के द्वारा, या अवरक्त किरणों के द्वारा, या पैराबैंगनी किरणों के द्वारा। तो ये आपसे प्रश्नों को कह रहा है कि फोटोग्राफी में किसका प्रयोग किया जाता है। तो जो फोटोग्राफी में हम प्रयोग करते हैं वो इंफ्रारेड का प्रयोग करते हैं। इंफ्रारेड में फोटोग्राफी का प्रयोग किया जाता है। यही तो वजह है, जैसे देखिएगा जब आप कभी फोटोग्राफी कराए जाएंगे तो वहाँ पे कई सारी, हालांकि एक्सरे में भी कई सारी किरणें निकलती है और यहाँ इंफ्रारेड में भी निकलती है, तो जिसकी वजह से कई सारी बीमारियों से आदमी ग्रसित हो जाता है, क्योंकि उससे कई सारी रेज निकलती हैं और वो रेज जो होती हैं शरीर के लिए नुकसानदेह हो जाती हैं। तो इसको याद रखिएगा, ये इसको इंफ्रारेड कहते हैं, यानी कि इस बात को आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, पटाखों में हरी आग किस वजह से लगती है? तो स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रश्न है, पटाखों में हरी आग किस वजह से उत्पन्न होती है? पारा से, सोडियम से, पोटेशियम से या बेरियम से? तो इस बात को याद रखिएगा, बेरियम आपका राइट आंसर होगा 35 का। तो यहाँ तक जो भी चीज़ें थी मैंने आपको बताया अभी। अब इसके बाद प्रश्न अब आपके ख़त्म हो गए। इसके बाद जो है आप जो है मैथ की क्लास का जो है आप सभी लोग आनंद लेंगे।
और ये ये जो प्रश्न है आपके जो जो सभी प्रश्न है ये विषय विशेषज्ञों के दिशा निर्देशन में बनाया गया प्रश्न है। तो आप लोग इससे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़िए और इस क्लास को जो है ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करिए और बच्चों तक पहुंचाने का जो है प्रयास करिए, क्योंकि क्लास जो है एक बेहतरीन कंटेंट के साथ और बेहतरीन क्वालिटी के साथ आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। तो आज की क्लास को यहीं पर रोकते हैं। सर जो है इसके बाद मैथ की क्लास को कंटिन्यू करेंगे। आइए सर, बिल्कुल।
जय हिंद, ऑल ऑफ यू। अभी हम लोग Army GD का चला रहे हैं और बताए थे कि कुछ दिनों के बाद हम लोग Army GD का तो चलता ही रहेगा, उसके साथ Army technical, Army Clerk और Army Nursing असिस्टेंट, इसके बाद नेवी एमआर, एयरफोर्स, ठीक है, इन सभी बैचों को भी हम लोग चलाने वाले हैं। Practice Batch चलेगा और बहुत ही जल्दी आ रहा है, ठीक ना, क्योंकि उसका देखिए यहाँ पर मैटर की कमी है नहीं, मैटर ऑलरेडी तैयार है पहले से ही, ठीक ना। आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं प्रैक्टिस सेट को, वीडियो को भी परचेज आप कर सकते हैं, ऑनलाइन क्लास जो आपको प्रोवाइड की जा रही है उसको परचेज कर सकते हैं, वो लाइव क्लास रहती है। इसके बाद जितनी भी प्रैक्टिस बुक है ऑफलाइन की, वो YOUTH PUBLICATION की जितनी भी बुक्स हैं कहीं ना कहीं आपको बुक स्टॉल पर निश्चित रूप से मिल जाएगा। यदि नहीं मिलता है तो आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं उसे, Website पर जाइए, अमेजन पर भी है, ठीक है, तो आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं और बेहतरीन कंटेंट के साथ है। इसलिए आप लोगों से बार-बार कहा जा रहा है, ठीक ना, क्योंकि कोई भी देखता है मैटर मॉडल पेपर का तो लगता है कि वही है जो पेपर में आता है और यहाँ से ही आएगा, इसके बाहर नहीं आता है। तो जी जान लगा करके यहाँ के एक्सपर्ट जो है मेहनत करके और ये बनाते हैं, हमारे निर्देशन में यहाँ बनता है।
दिशा निर्देश हम देते हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है ये सभी चीज़ें कंटेंट जो आपको दिख रहा है वो बनाए जाते हैं। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मॉडल पेपर ये नहीं है, ये सर बता रहे थे कि मॉडल पेपर है, ये पेपर अभी चल रहा है भाई। ठीक है, तो अभी पेपर हम लोग बताए थे कि चार पांच हम लोग के पास पेपर है, उसको सोल्यूशन करा रहे हैं, और पच्चीस ट्वेंटी फाइव अभी मॉडल पेपर ऑलरेडी है, ठीक ना। तो वो आप परचेज भी कर सकते हैं, उसमें कुछ और तरीके से वहाँ पढ़ाया जा रहा है, ठीक ना। तो उसमें आप जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी आप जो है जुड़िए और उसका लाभ लीजिए, ठीक ना। वो लाइव क्लास है, इसलिए आप लोगों से बार बार कहा जाता है, और ये भी आपका लाइव है। फर्क इतना है कि इसमें आपको प्रैक्टिस भी चल रहा है और उसमें प्रैक्टिस और प्लस उसके साथ जो चैप्टर चलते हैं उसके भी कंटेंट आपको मिलेंगे, नहीं दोनों आपको मिल रहे हैं। ठीक है, आइए हम दिखाते हैं इस प्रश्न का जवाब क्या होगा भाई। <clears throat> चलिए देखते हैं। हाँ, ध्यान दें आप लोग, area of a rectangular ground is twelve hundred twelve thousand five hundred metre square, its length is one twenty five metre, its perimeter is. दिया गया है इसमें कि एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल बारह हजार पाँच सौ मीटर स्क्वायर है, उसकी लंबाई एक सौ पच्चीस मीटर है, तो उसका परिमाप क्या होगा, पेरीमीटर आपको बताना है। ठीक है, परिमाप कितना होगा, तो लंबाई भाई दिया है, चौड़ाई आप निकाल लीजिए क्षेत्रफल में, क्योंकि हम जानते हैं फार्मूला कि लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर, लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल होता है, और ये क्षेत्रफल दिया है one two five zero zero metre square, ठीक ना। अब आप देखिए कि इसमें लंबाई का मान कितना दिया है, लंबाई भाई दे दिया है वन टू फाइव इंटू चौड़ाई हो जाएगा वन टू फाइव जीरो जीरो। आप भाग दीजिए तो बी का मान देखिए बारह हजार पाँच सौ में एक सौ पच्चीस से जब भाग देंगे तो सौ बार में वो कट जाएगा, ठीक ना। इससे यह जो है डिविजिबल है, अर्थात इधर गुणा है तो इधर पक्षांतर करेंगे दाहिने तरफ तो भाग हो जाता है, और भाग देने पर आपका हंड्रेड आ रहा है मीटर में, ठीक ना। तो लंबाई भी आपको प्रश्न से मिल रहा है और चौड़ाई हम लोग सॉल्व करके क्षेत्रफल की सहायता से निकाल लिए, ठीक है। अब आपसे परिमाप पूछा गया है तो परिमाप बराबर फार्मूला होता है टू इंटू लंबाई धन चौड़ाई, ठीक ना। दोनों लंबाई को जोड़ेंगे और दोनों चौड़ाई को, क्योंकि आयत के आमने सामने की भुजाएं परस्पर बराबर, ठीक है, समांतर आपस में होती है, इसलिए उन दोनों भुजाओं को जोड़ेंगे तो टू एल हो जाएगा और इधर टू बी, क्योंकि परिमाप का सूत्र होता है भुजाओं का योग, ठीक ना। तो दो गुणे, अब आप जोड़ लीजिए डायरेक्ट ये और 125 को जोड़ेंगे तो 225 हो जाएगा। 100 धन यहाँ रख करके आप जोड़ सकते हैं भाई, 125 प्लस 100 बराबर हो जाएगा ये दो गुणे 225, और गुणा करना है केवल आपको, इसको केवल आप मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, 225, ठीक ना। अब आप गुणा करिए तो 450 आ रहा है, ये 450 मीटर ये आपका हो गया, ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक ना, ये आपका परिमाप हुआ। तो इस टाइप से देखिए बहुत सारे इसमें क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं, और अभी तक जो आप देखे होंगे पेपर, उन पेपरों से आपको पता चल रहा होगा कि जो बताया जा रहा है, जो पेपर आपको दिखाया जा रहा है, ठीक ना, वो और जो मॉडल पेपर है जिसका हम लोग जिक्र बार बार कर रहे हैं, ठीक ना, वो सभी सेम है और उसी लेवल के आते हैं, उससे बाहर नहीं आता है, ठीक है। आगे हम चलते हैं भाई, अगला प्रश्न ये रहा सैंतीस नंबर दिया है। देखिए यदि 10, 20, 1 और 40 एक अनुपात में है, मैंने समानुपात में लिखा गया भाई, प्रोपोर्शनल यहाँ लिखा है, समानुपात ए अनुपात बी, समानुपात इसको पढ़ते हैं, ए अनुपात बी समानुपात, इसको समानुपात बोला जाता है, क्या भाई, समानुपात प्रोपोर्शन, ठीक ना, सी अनुपात डी। इसी फॉर्म में इस प्रश्न को लिख रहा है, लेकिन लैंग्वेज में लिखा है, शब्दों में लिखा है, उस शब्दों से मैथमेटिकल रूप दिया जाएगा भाई। तो मैथ के रूप में आप लाते हैं तो ये हो रहा है, देखें आप, दस अनुपाते बीस समानुपात एक अनुपात चालीस हो गया। इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, क्योंकि इसका प्रोसेस है मध्य वाले का गुणनफल बराबर, तो मध्य का गुणनफल भाई ट्वेंटी एक्स हो जाएगा बराबर दस गुणे चालीस, ठीक है। अब आपको x निकालना है तो ये x cut से निकल गया, क्योंकि 20 गुणे एक्स है इधर, 20 को पक्षांतर करेंगे आप तो 10 गुणे चालीस बटे बीस होगा, 20 दूनी चालीस होता है, दो बार में कट जाएगा, 10 गुणे दो करते हैं तो ये आपका बीस ही आ जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही है।
बहुत सिंपल सा प्रश्न सब आते हैं, फर्क ये है कि आप मेहनत कितना किए हैं, ठीक ना। यदि मेहनत आप किए हैं तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे, ऐसे प्रश्नों को आसानी से लगा सकते हैं। ये देखिए रीजनिंग का प्रश्न है भाई, कैलेंडर चैप्टर से है, ठीक ना। अब बहुत सिंपल सा प्रश्न दिया गया है, लिखा है यदि 10 जनवरी, देखिए 10 जनवरी 2004 का दिन मंगलवार है, दिन मंगलवार है, ठीक है, और पूछ रहा है 10 जनवरी, मैंने एक साल बाद का पूछ रहा है 2005 का। अब आपको ये सोचना है कि भाई जनवरी महीना तो चल रहा है, लेकिन 10 तारीख कह रहा है, इसका मतलब उस फरवरी महीना भी पड़ा होगा उसमें, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि एक साल बाद, और यह जो वर्ष बीत रहा है 2004, वो तीन सौ छाछठ दिन का बीत रहा है, बाकी जो है दो सौ पैंसठ दिन के होते हैं। अर्थात कहने का मकसद ये है कि अब हम लॉजिक पर यदि आते हैं, मेथड पर आते हैं, तो 2004 हमारा लीप वर्ष है। वह वर्ष जो 4 से विभाजित है उसे हम लीप वर्ष कहते हैं, अधिवर्ष कहते हैं, ठीक है। तो यह लीप वर्ष है और लीप वर्ष में शेष 2 दिन होता है। शेष 2 दिन इसलिए होता है, इसमें प्रोबेबिलिटी के भी क्वेश्चन आते हैं और कराए भी हैं हम, क्योंकि 365 सही 1/4 दिन होता है और वही 1/4, 1/4, 1/4, चार बार जोड़ेंगे तो चौथे वर्ष में जा करके वह कंप्लीट एक दिन बन जाता है, इसलिए तीन सौ छियासठ दिन हो जाते हैं। इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं भाई, लीप वर्ष बोलते हैं। और बाकी जो 4 से डिविजिबल नहीं है उसे सामान्य वर्ष का नाम दिया जाता है, ठीक ना, ऑर्डिनरी ईयर का नाम देते हैं, जिसमें 365 दिन कंप्लीट रूप से माना जाता है, ठीक है। आगे बढ़िए, देखिए 10 जनवरी तो 2 दिन, अर्थात 2 दिन आगे बढ़ेगा भाई, मंगलवार था तो मंगलवार में 2 दिन को जोड़ दीजिए तो 2 दिन आगे बढ़ना है आपको। बुधवार, मंगलवार के बाद क्या पड़ेगा भाई, मंगलवार के बाद ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे पड़ेगा, और वेडनेसडे के बाद क्या पड़ेगा, थर्सडे, गुरुवार पड़ जाएगा। अब इस प्रश्न में आपको देखना है कि गुरुवार कहाँ है, ये है, ऑप्शन बी सही है, थर्सडे है, ठीक है। 2 दिन केवल जोड़ दीजिए। तो इस टाइप के प्रश्न जब आप क्लास लेते हैं, ठीक है, जिसमें प्रैक्टिस प्लस आपके और भी चीजें हैं जो कि बार-बार हम लोग बता रहे हैं, ठीक ना, तो आप लोग अच्छे से कर सकते हैं और ये तो देख करके आंसर बता सकते हैं। चलिए आगे बढ़ा जाए।
ये देखा, देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है और इस टाइप का प्रश्न पूछे भी जाते हैं परीक्षाओं में। देखने में देखिए बहुत हल्का है, सोचना पड़ेगा इसमें भी। देखिए क्या दिया है भाई, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर प्रति घंटा इज इक्वल टू, ऑप्शन में मीटर प्रति सेकंड में लिखा है, मीटर प्रति सेकंड में बनाना पड़ेगा। तो देखिए किलोमीटर प्रति घंटे को बदलने के लिए आप किससे भाई भाग देते हैं, पांच बटे अठारह से। अब पांच बटे अठारह इसमें लिखा नहीं गया है, देख रहे हैं आप लोग। तो आप क्या करेंगे, किलोमीटर को मीटर में बदलिए, एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर हो जाएगा। और जो घंटा है उसको सेकंड में बदल दीजिए, उसको किसमें बदल देंगे, सेकंड में बदल देंगे और खट से आंसर आ जाएगा। देखिए एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर, ठीक है, ये मीटर हो जाएगा। और नीचे घंटा लिखा है, एक घंटा है, एक घंटा बराबर साठ मिनट होता है और एक मिनट बराबर साठ सेकंड, तो फिर साठ से गुणा कर देंगे तो यह हो जाएगा एक घंटा बराबर साठ गुणे साठ अर्थात छत्तीस सौ सेकंड हो जाएगा। गुणा कर दीजिए क्योंकि काटना नहीं है, इस प्रश्न में काटा नहीं है, इसलिए नहीं काटा गया है क्योंकि जो प्रश्न बनाया होगा वो जानता होगा कि बच्चे रटे हैं सब, पांच बटे अठारह से गुणा कर दो खट से आंसर आ जाता है, ठीक ना, इसीलिए उसको फंसा दिया गया ऑप्शन के द्वारा। आप रटिए अब, ठीक है। अब यहां पर आपका दिमाग क्या काम कर रहा है भाई, पैमाना, जो स्केल है, और पैमाना क्या है, तो एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर और एक घंटा बराबर साठ गुणे साठ सेकेंड आएगा। जहां से हल करके एक किलोमीटर प्रति घंटा बराबर आप याद करते हैं पांच बटे अठारह मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, उसको देखिए जहां से हल किया जाता है वो पूछ दिया गया ऑप्शन के द्वारा। तो ये रहा आपका एक हजार बटे छत्तीस सौ, ये ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखिए, नेक्स्ट, अठारह केलो का मूल्य ज्ञात कीजिए। अठारह केलो का मूल्य ज्ञात कीजिए। यदि एक दर्जन का मूल्य है चार रुपया है, एक दर्जन बराबर बारह, ये तो मौखिक प्रश्न हो जाएगा भाई। अठारह केला, आप केला खरीदते होंगे ठीक है, तो आधा दर्जन भी खरीदते होंगे, एक दर्जन भी लेते होंगे, डेढ़ दर्जन भी लेते होंगे। डेढ़ दर्जन में कितने केले मिलते हैं आपको? एक दर्जन बराबर बारह केला, आधा दर्जन बराबर छह केला। बारह और छह जोड़ दीजिए अठारह हो जाएगा, और अठारह क्या है? डेढ़ दर्जन है। एक दर्जन केले का दाम चार रुपया, आधा दर्जन का दाम दो रुपया हुआ, और डेढ़ दर्जन आप खरीद रहे हैं तो चार और दो मिल करके छह रुपया हुआ। ये सिंपल सा तरीका से हो गया, ठीक ना। और यदि ज्यादा आपको समस्या आ रही है तो ऐसे हल कर सकते हैं, ऐसे लिख करके, ठीक ना। एक दर्जन बराबर बारह केलों का क्रय मूल्य बराबर कितना है भाई? रुपया चार है, ठीक है। इसलिए एक केले का दाम हम निकालते हैं चार बटे बारह। अब आप निकालिए अठारह केले का दाम, तो चार बटे बारह गुणे अठारह हो जाएगा। चार तिहाई बारह और तीन छके अठारह, छह रुपया हुआ। ये ऑप्शन भी सही है, लेकिन हमने तो मौखिक ही बता दिया आपको। थोड़ा सा माइंड चलाइए तो अर्थमेटिक एक प्रश्न कुछ मौखिक भी हो जाते हैं, दिमाग में ही सोच करके आप मार्केटिंग करते होंगे ही। ऐसा नहीं है कि आप घर में बैठे रहते हैं, कुछ न कुछ जरूर खरीदने जाते होंगे कभी ना कभी। और केला तो हमको लगता है कि जितने डिफेंस की तैयारी करने वाले बच्चे हैं, चना गुड़ और केला तो जरूर खाते होंगे और खरीदते भी होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए भाई। अगला प्रश्न आप देखें, बारह पुरुष अठारह महिलाएं, या शब्द बीच में लगा है, या या ये, या का मतलब यह कर सकता है या वो करे, ठीक है, अर्थात दोनों में बीच का रिलेशन जो होगा बराबर का होगा। बारह पुरुष या अठारह महिलाएं एक खेत की कटाई में चौदह दिन लगाते हैं। कितने दिन लगाते हैं? चौदह दिन लगाते हैं। बताइए कि आठ पुरुष और सोलह महिलाएं उसी खेत की कटाई कितने दिन में करेंगे? दोनों मिल करके जब करें और उसमें भी अठारह पुरुष और सोलह महिलाएं, तो टाइम कितना लगेगा? ये है प्रोपोर्शन का प्रश्न, समानुपात का प्रश्न है, ठीक ना। और इसे आप अच्छे से सोल्यूशन भी कर सकते हैं। इसका मेथड है जो हम बता चुके हैं, स्टार्टिंग में ही बताया गया बताया गया था। एमडीएच फार्मूला अप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं, और वो फार्मूला हम ऐसे अप्लाई कर रहे हैं। देखें आप, बारह पुरुष कितने दिन में काम करते हैं भाई? चौदह दिन में। बराबर अठारह महिलाएं भी चौदह दिन का समय लेती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। चौदह से चौदह कट गया, छह दूनी बारह एम छत्री अठारह, ये हो गया। आठ पुरुष और सोलह महिलाएं एक दिनों में समाप्त करेंगे, दोनों मिल करके करें तो एक दिन का टाइम लगेगा। बराबर ऊपर से कोई रिलेशन आगे खट से रख दीजिए आप। अभी बताए हैं समानुपात का प्रश्न है, ठीक ना, कोई भी आप रख सकते हैं। बारह आदमी चौदह दिनों में खेत की कटाई कर सकते हैं। अब यहां हम W को, ठीक ना, इस W को किसमें कन्वर्ट कर दिया जाए, M के रिस्पेक्ट में, ठीक है, या इसको रखिए जल्दी हो जाएगा, इससे भी आ जाएगा, भिन्न के रूप में आ रहा है, इसीलिए हमने क्या किया, इसको रखने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक ना, क्योंकि यहाँ देखिए थ्री डब्लू बराबर टू एम था। अब W का मान निकालते तो तीन से भाग देते तो आपको समस्या थोड़ी हो सकती थी जोड़ने में। तो ये हम लिख सकते हैं अठारह डब्लू, किसी को भी ले सकते हैं, अठारह डब्लू गुणे चौदह, अठारह औरतें चौदह दिन में उस काम को समाप्त कर सकती है। अब देखिए यहाँ पर तीन डब्लू बराबर टू एम है, ठीक है। अब आप इसको बदल दीजिए एम को, ठीक ना, एम को हम बदल रहे हैं किसमें भाई, डब्लू में। दो एम बराबर थ्री डब्लू, तो आठ एम बराबर कई डब्लू, दो से भाग दे दीजिए तो तीन बटे दो हो जाएगा, यहाँ गुणा हो जाएगा आठ गुणे तीन बटे दो डब्लू और प्लस सोलह डब्लू गुणे एक्स बराबर में हो जाएगा अठारह डब्लू गुणे चौदह। जोड़िए अब इसे काट करके, चार तिहाई बारह, सोलह और बारह मिल करके अट्ठाईस होता है, तीन गुणे चार बराबर बारह होगा, बारह और सोलह मिल करके अट्ठाईस हुआ, तो ये हो गया आपका अट्ठाईस डब्लू से देखिए डब्लू हम छोड़ भी दिए, अट्ठाईस एक्स बराबर हो रहा है अठारह गुणे चौदह, ठीक है, अट्ठाईस से भाग देंगे, एक्स ही निकालना है, चौदह दूनी अट्ठाईस और दो से ये नौ बार में कट जाएगा, नौ दिन का टाइम लगेगा, ऑप्शन डी सही है, ठीक है।
अगले प्रश्न पर आइए। ये देखिए बहुत अच्छा प्रश्न था, ठीक ना, ये बेहतरीन प्रश्न है टाइम एंड वर्क का, समय तथा कार्य का, और प्रैक्टिस मांगता है ये सभी प्रश्न। परीक्षाओं में यदि हल आपको करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, ज़्यादा से ज़्यादा Practice Batch में आप जुड़िए, ठीक है। और भाई जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ और बच्चों को भी जोड़िए, सब्सक्राइब कराइए, ठीक ना, और हमारे साथ जुड़िए। इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक बेहतरीन ये प्लेटफॉर्म है आपके लिए। और यदि गार्जियन देखते हैं तो गार्जियन से भी हम कहते हैं कि इससे बेहतरीन कोई हो ही नहीं सकता है। YCT channel पर आप अपने बच्चे को जोड़िए, ये मेरी गारंटी है कि आपका बच्चा डिफेंस में सिलेक्शन पा जाएगा। Army GD में रिटन एग्जामिनेशन में इसलिए फंस जाते हैं बच्चे क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि कौन अच्छा बता सकता है, कौन अच्छा पढ़ा सकता है। बच्चे भेड़ की तरह होते हैं। भेड़ जो है चलती है, सब मुड़ी गाड़ करके चलती है, मुड़ी गाड़ करके चलती है। वो ये नहीं देखती है कि भाई अगली जो चल रही है क्या वह गड्ढे में गिरेगी तो हम भी गिर जाएंगे, सोचती नहीं है सब। वो लगातार उसको देखते हुए फॉलो करती है और चली जाती है। वो जहां जाएगी अगली वहीं सब चली जाती है। ये समस्या हो गई है पूरे भारत में। हम देख रहे हैं कि ये बहुत समस्या है और बढ़ती जा रही है। अच्छे प्लेटफॉर्म पर जो लोग मिलते हैं, जो चाहते हैं कि बच्चा आपका सिलेक्शन हो आ जाए, उसके पास बहुत कम लोग जाते हैं, क्योंकि वो नचनिया गजनिया की तरह नहीं बोलता है ना, ठुमका हिला ले नचा ले, ये सब तो कहता नहीं, क्योंकि उसके अंदर है ये नहीं वो भावना भाई। इसलिए हम कहते हैं कि जहां बेहतरीन आपका मिले वहीं जुड़िए। चलिए हम आगे बढ़ें। पांच छात्रों की औसत लंबाई क्या होगी यदि उनकी लंबाई क्रमशः तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर है? ठीक है, अब आप देख सकते हैं पांच छात्रों की औसत लंबाई कितनी होगी। ठीक है, बहुत अच्छा तरीका है और हम पढ़ा भी चुके हैं इस तरह का। यदि समांतर श्रेणी में चल रही है तो फर्स्ट लास्ट को जोड़ करके आप हाफ कर दीजिए, आंसर आ जाता है। जब आंकड़ा जो दिया गया है प्रश्न में, जो डाटा आपके प्रश्न में दिख रहा है, ठीक है, उसमें फर्स्ट और लास्ट को जोड़ करके हाफ कर दीजिए, उत्तर निकल जाएगा। लेकिन कब? जब वह एक श्रृंखला में दिखे, समांतर श्रेणी में ही दिखे और एचपी में भी ना हो, ठीक है, या जीपी में ना हो, जीपी में भी होगा, अर्थात गुणोत्तर श्रेणी की बात हम कर रहे हैं। यदि उस श्रेणी के अंदर जा रही है, श्रृंखला के अंतर्गत जा रही है प्रश्न, तब आपको योग निकालना पड़ता है योग वाले सूत्र से। लेकिन यहाँ पर जो आप परीक्षा देते हैं वह समांतर श्रेणी में ही देता है, नहीं तो विखंडित श्रेणी के रूप में देता है। जैसे तीन का अंतर होगा तो कहीं पांच का अंतर होगा, कहीं एक का अंतर होगा, इस तरह की संख्या देता है, तो आपको जोड़ना पड़ता है। लेकिन यहाँ हम बता रहे हैं कि आपको जोड़ने की कोई जरूरत ही नहीं है। फर्स्ट और लास्ट को जोड़िए और हाफ कर दीजिए, तीस और सत्तर मिलकर के आपका सौ, सौ का आधा पचास हो जाएगा, ठीक है। और यदि एक और तरीका है इसका, मध्य में आने वाली संख्या ही औसत होती है। पांच दिया है, पांच लोगों का लंबाई दिया है, क्रम के अनुसार है, तो जो मध्य में दिख रहा है वो आंसर हो जाता है। जैसे आप ये भी देख सकते हैं, लेकिन मध्य में कौन होगा? जब विषम क्रम दिया हो, विषम में लोग दिए हो, जैसे चार, आठ, बारह, सोलह, ठीक ना, बीस। अब इसका आपको बताना है कि औसत कितना होगा, तो खट से बता दीजिए, बारह तो आएगा। आप जोड़िए और भाग दीजिए तब भी वही आएगा। देखिए चार बीस चौबीस, चौबीस का आधा कर दीजिए, बारह आता है। पूरे को जोड़ करके करेंगे तब भी आएगा। देखिए बारह आठ बीस हो गया, बीस बीस चालीस और बीस साठ, किससे भाग देंगे? One two three four five, भाग दीजिए, कितना आएगा भाई? बारह आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हल किया जाता है और ये सभी चीजें आपको सिखाई जाती है कहाँ, आप लोग जानते होंगे जब आप क्लास लेते हैं वहाँ। ये तो हम लोग अब पेपर आपको दिखा रहे हैं, उसके बाद मॉडल पेपर का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, ठीक ना। और उसमें जब बैच वाइज में आप पढ़ते हैं तो उसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चन बताए जाते हैं, आपकी परीक्षा के लिए आपकी दृष्टि से किस तरह का प्रश्न आता है वह समझाया जाता है।
आगे बढ़िए, ये प्रश्न देखिए अब। प्रतिवर्ष किस ब्याज दर पर कोई राशि आठ साल में दुगनी हो जाएगी? डबल डबल, ठीक है। इसके लिए फार्मूला हम बताते हैं, किस ब्याज दर पर कोई राशि आठ साल में दुगनी हो जाएगी, इसका हम ट्रिक फार्मूला एक लिख देते हैं, इसको याद कर लीजिए। जब वह सिंपल इंटरेस्ट अर्थात साधारण ब्याज में प्रश्न बनता हो, इसमें लिखा नहीं गया है लेकिन है तो कहाँ का, साधारण ब्याज का प्रश्न है, सिंपल इंटरेस्ट का है। तो इसके लिए रेट बराबर फार्मूला होता है दर बराबर एन माइनस वन बटे टी गुणे सौ परसेंट, ठीक है। एन माइनस वन बटे में टी गुणे सौ। अब एन है क्या भाई, तो एन है गुणा अर्थात गुना शब्द। एन क्या है भाई, गुना गुना गुना। यहां देखिए दिखा है दो गुनी, दो गुनी अर्थात एन का मान दो है, ठीक है। टी क्या है भाई, टाइम है, आठ साल है, लगा दीजिए ना, ठीक ना। और ये तभी लगाना है जब एन का मान जो गुना शब्द दिया होगा वह एक से अधिक होगा तभी घटाइएगा, अन्यथा यदि एक बटे दो गुना कह दें, जीरो पॉइंट टू फाइव गुना कह दें, तब नहीं घटाना है। माइनस वन एन से तभी आप करिए जब वह एक से अधिक हो, एक के बराबर भी है तो नहीं घटाना है, क्योंकि डायरेक्ट वो सिंपल इंटरेस्ट दिया रहता है, ठीक है। ये देखिए अब एन बराबर टू माइनस वन बटे टाइम हो गया आठ गुणे सौ, और इसको कट से न सॉल्व करेंगे, चार से कट जा रहा है, और पच्चीस बटे दो बराबर साढ़े बारह, अर्थात ऑप्शन ए सही है, ठीक है। अगले प्रश्न पर आइए आप। ये रहा फोर्टी फाइव नंबर। एक आदमी एक खिलौना एक हजार रुपये में खरीदता है, एक हजार रुपये में एक खिलौना खरीदता है और उसे पंद्रह सौ रुपये में बेचता है। देखिए एक हजार में खरीदा और पंद्रह सौ रुपये में बेचा, आपको पता चल गया होगा कि लाभ का रुपया का मिल रहा है, ठीक है। और लाभ प्रतिशत पूछा गया है, तो लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, ये फार्मूला है। प्रॉफिट परसेंट बराबर गेन परसेंट बराबर लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, ये फार्मूला होता है। लाभ भाई देखिए एक हजार इससे घटाइए, पाँच सौ रुपये का लाभ हो गया, बटे में हजार हो गया गुणे सौ, डबल जीरो यहाँ से खट से हटाइए, एक जीरो हटा दीजिए, फिफ्टी परसेंट का लाभ हुआ, पचास प्रतिशत का लाभ हो गया।
ये आपका प्रॉफिट लॉस चैप्टर से था। अब ये देखिए, ये आप बचपन में पढ़े होंगे, घंटा मिनट सेकंड को मिनट में कैसे बदले, घंटे में कैसे बदले और से चीज़ों को सेकंड में कैसे परिवर्तन करें, ठीक ना। घंटा मिनट में परिवर्तन करना आप सीखे होंगे और नहीं सीखे हैं तो यहाँ इस प्रश्न का जवाब में देखिए कैसे किया जाता है और क्या इसका रूल रेगुलेशन है। देखिए आप, तीन घंटा, तीन घंटा बराबर, तीन घंटा बराबर मिनट में पहले बदलिए, साठ से गुणा कर दीजिए, क्योंकि एक मिनट में, सॉरी, एक घंटा बराबर साठ मिनट होता है। अब यहाँ सवाल ये आता है कि हमको सेकंड में बताना है, तो इस मिनट को भी सेकंड में चेंज करिए साठ से गुणा करके, ठीक है, प्लस पैंतालीस मिनट, तो पैंतालीस गुणे एक मिनट बराबर साठ सेकंड, पैंतालीस बराबर साठ से गुणा और कर लीजिए। आगे आइए, मल्टीप्लाई करेंगे, छत्तीस सौ और छत्तीस सौ गुणे तीन हो रहा है, छत्तीस में तीन से गुणा कर दीजिए, डबल जीरो पहले लिख लीजिए, अट्ठारह होगा, नौ और एक दस, ये हुआ, प्लस गुणा करिए, छः पाँचे तीस, छः चौका चौबीस हो रहा है, ट्वेंटी फोर में तीन जोड़ दीजिए तो सत्ताईस हो जाएगा, छः पाँचे तीस होता है, जीरो हो जाएगा, और छः चौका चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस। अब इसे जोड़ेंगे आप, डबल जीरो ये हुआ, सात और आठ पंद्रह होता है, दो एक तीन हो जाएगा, यहाँ एक, one three five double zero second, ये ऑप्शन ए सही आ रहा है, ठीक है। है तो बहुत बेहतरीन प्रश्न, इसलिए बेहतरीन इसे हम कह रहे हैं क्योंकि भटक जाते हैं लोग, भटक जाते हैं लोग जब इस तरह के प्रश्न को देख करके वो कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि प्रश्न का आंसर निकालने के लिए उनके पास मेथड ही नहीं है, देखने लगते हैं। आपके पास घड़ी भी होगी उस समय, ऐसा नहीं है घड़ी रहती है, लेकिन कैलकुलेटर वाली घड़ी नहीं रहती है, ठीक है, तभी भी लोग नहीं बता पाते हैं। चलिए आगे बताते हैं, अगले प्रश्न पर आया सैंतालीस नंबर, ये प्रश्न है 140 का 30% बराबर 840 का 1%, तब एक सौ है, है क्या निकालना है उसका मान, तभी तो होगा। अब देखिए हम इसको कैसे जल्दी बताते हैं आपको। का मने गुणा ही होता है, का मने गुणा ही होता है, ठीक है भाई गुणा है, दोनों तरफ प्रतिशत का सिंबल है तो उसको खट से नहीं छोड़ दीजिए आप, और दोनों तरफ से एक एक जीरो भी हटा दीजिए भाई, गया, ठीक है। अब यहां देखिए तीन से ये कट जाएगा, तो आप डायरेक्ट अब ऐसे 140 गुणे तीन बटे में चौरासी लिख लीजिए, तब काटिए, ठीक है। तीन से कट जा रहा है ये, तीन दूनी छः और तीन नौ अट्ठे, तीन छः के अठारह, तीन नौ अट्ठे चौबीस होता है, अट्ठाईस बार में, ठीक है। तीन दूनी छः हो गया और फिर आठ बार में कट जा रहा है, चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है, दस हो जाएगा। इसका मतलब आंसर बी सही है। सबसे पहले प्रश्न को देखा जाता है, उसके बाद सॉल्यूशन किया जाता है, ठीक ना। लेकिन इसके लिए आपके पास मेथड होने चाहिए, आपके लेवल का ही मेथड होना चाहिए, ना हाई होना चाहिए न ज़्यादा लो होना चाहिए, मिडिल में होना चाहिए, तभी आप अपने प्रश्नों को कर सकते हैं। ज़्यादा हाई भी पढ़ लेते हैं तो उसमें समस्या ये होगी कि आपकी थिंकिंग हाई पर चली गई, लो पर तो गए नहीं, न मिडिल पर गया, समस्या बढ़ जाती है, ठीक है। तो मिडिल में हमेशा चलना चाहिए, तभी आपका कोई भी परीक्षा निकलता है। मिडिल मीन्स पैरेलल में, सब्जेक्ट भी पैरेलल में इसीलिए बताते हैं, हर सब्जेक्ट पर आपका ज्ञान होना चाहिए, पकड़ होनी चाहिए, तभी आप परीक्षा निकाल सकते हैं, अन्यथा नहीं निकाल सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए आप, निम्नलिखित में से कौन छह बटे बीस के बराबर है? अब प्रतिशत में उत्तर लिखा है, इसका मतलब प्रतिशत में बदलना है, और किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए उसके अंश में सौ से गुणा कर देते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट पूरा होता ही है। ये हो गया बीस गुणे सौ, बीस पच्चीस सौ हो गया, पाँच छह के तीस, ये थर्टी परसेंट आंसर हुआ डी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, ये देखिए, इतना किसका वर्गमूल है? चालीस छियानवे किसका वर्गमूल है? वर्गमूल ज्ञात करना है, वर्गमूल देखिए चालीस छियानवे का वर्गमूल क्या होगा भाई? देखिए छह का टेबल छह बार पढ़ेंगे छत्तीस आ जाएगा, ठीक ना, चार हुआ, छह छह बारह हो जाएगा, नाइन और सिक्स उतार लिए। अब किसका पहाड़ा हम पढ़े कि इसके नजदीक आ जाए, ठीक ना, बारह चौ अड़तालीस होता है, ध्यान दीजिएगा, बारह का टेबल उनचास के लेवल में ही जाना चाहिए, ज्यादा कर देते हैं, यदि छह बार लेकर के चले गए तो बर्चा के बहत्तर चला जाएगा, छह का वर्ग करते हैं तो यूनिट डिजिट छह आता भी है, इसलिए पहले इनको और इसके साथ कंपेयर कर लिया जाता है, तब हम टेबल को लेकर जाते हैं, और तब टेबल ये हो जाएगा चार बार, अर्थात चौसठ आंसर होगा। आप करके देख लीजिए, आंसर आ जाएगा। एक फैक्टराइजेशन मेथड भी है, ठीक ना, और भी मेथड है, लेकिन वो जब क्लास आप लेते हैं तो उस समय समझाया जाता है। अगले प्रश्न पर हम आते हैं, वर्गमूल खास चैप्टर नहीं होता है। अब ये देखिए, LCM of two into three into three and three into five into seven is equal to इतना और इतना का लसप किसके बराबर है? ये कमाल हो गया भाई, फैक्टर तो दिया है, ठीक ना। तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल आपसे पूछा गया है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल एलसीएम, इन दोनों में देखिए सर्वाधिक फैक्टर दो का कहाँ है, बस एक ही बार दो है तो ले लिया जाए, ठीक ना। कॉमन वाले को भी लेते हैं, लेकिन यहाँ कॉमन वाला तीन है, तीन ही कॉमन है, एक बस तीन कॉमन है, महत्तम पूछा जाता तो तीन आ जाता, तब नहीं पूछा गया है, ठीक है। तो जो मैक्सिमम होता है उसे आप ले लीजिए, तीन गुणे तीन, और पांच को भी ले लेंगे, सात को भी ले लेंगे, जो कॉमन नहीं करता है, जो मैच नहीं करता है डिजिट, उसको भी ले लेते हैं भाई। ये हमारा एलसीएम हो जाएगा two into three into three into five into seven. अब ये देख लीजिए कि कहाँ ऑप्शन है, two into three into three into five into seven, option C में यह दिख रहा है, इसलिए ऑप्शन सी सही है, ठीक है। तो इस टाइप के प्रश्न है, ठीक है, इस तरह के प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं जो हम लोग करा रहे हैं। यह पेपर है और इस पेपर को आप सर्च भी कर सकते हैं कहीं भी, ठीक ना, लेकिन बहुत कम जगहों पर मिलेगा आपको, क्योंकि ये किसी न किसी बच्चे से मेमोरी बेस्ड करके, अर्थात उनकी मेमोरी में जो फिट हो जाते हैं परीक्षा देते वक्त, वहाँ से उस कंटेंट को YOUTH PUBLICATION ने ला करके और आपके सामने वीडियो के माध्यम से दे रहा है। और ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों प्लेटफॉर्म पर हमारे प्रैक्टिस सेट उपलब्ध हैं, तो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करिए। और इस बुक को आप यदि पढ़ लिए तो आपका निश्चित रूप से सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा। Thank you so much.